नमस्कार साथियों, BPSC SOLUTION पर आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से बिहार कर्मचारी चयन आयोग का जो एग्ज़ाम होता है स्नातक स्तरीय, उसका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखने वाले हैं। और यह एग्ज़ाम सोलह दो दो हज़ार पंद्रह को हुआ था। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। और यह वीडियो जो है आपके लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट होने वाला है, क्योंकि तेईस और चौबीस को BSSC का जो सचिवालय सहायक है उसका एग्ज़ाम होने वाला है, तो उसी का हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देख रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर हम लोग जीएस का क्वेश्चन देखेंगे मेनली। हरे रंग का पदार्थ जो पौधों में प्रकाश संश्लेषण करता है वह निम्नलिखित में कौन है? तो ये हो जाएगा आपका क्लोरोफिल, ऑप्शन ए। अगला सवाल, साइलेंट वैली या मूक घाटी किस राज्य में अवस्थित है? तो ये है आपका केरला में, तो ऑप्शन डी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोवा किस नदी पर अवस्थित है? तो मांडोवी नदी हो जाएगा इसका सही जवाब, ऑप्शन बी। सुखसाक्षी कोप का मनुष्यों में प्रकोप किस विटामिन कमी से होता है? तो ये होता है आपका vitamin A, option C correct हो जाएगा। अगला सवाल, प्रोटीन ऊर्जा कुपोषण का परिणाम है? तो ये हो जाएगा आपका बाल क्षय, मरासमस, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर जी का मान सर्वाधिक होगा? तो ये कहाँ होगा? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, अंटार्कटिक के कैंप में, तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल है कि शरीर के किस अंग की खराबी से मधुमेह का रोग का प्रकोप होता है? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, पैनक्रिया या फिर अग्नाशय, तो ऑप्शन बी करेक्ट है। इबोला क्या है? तो इबोला एक वायरस है, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला सवाल है कि घेंघा रोग आयोडीन की कमी से होता है, यह निम्न में से किस क्षेत्र में व्याप्त हो सकता है? तो पहाड़ी क्षेत्र में, ऑप्शन बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विटामिन ए मुख्यतः कहाँ संग्रहित होता है? तो ये हो जाएगा आपका यकृत, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल है कि मादा क्यूलेक्स मच्छर निम्नलिखित में से किस रोग की वाहक है? तो ये जो है आपका फाइलेरिया का वाहक है, तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। समदाब रेखाएं निम्न में से किसको प्रदर्शित करती है?
तो समान वायुमंडलीय दाब, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। इनमें से कौन सी नदी कच्छ के रण में समाहित होती है? तो ये हो जाएगा आपका लूनी नदी, तो ऑप्शन बी लूनी नदी। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन, थायराइड ग्रंथि का स्थान कहाँ है? तो ये हो जाएगा आपका गला, ऑप्शन बी। साधारण नमक का रासायनिक नाम निम्नलिखित में से क्या है? तो साधारण नमक सोडियम क्लोराइड NaCl, तो ये हो जाएगा आपका option number C, sodium chloride NaCl। अगला सवाल है कि तारों का रंग निर्भर करता है, तो ये निर्भर करता है उनके तापमान पर, तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्टर नॉर्मन ई बोरलॉग किस देश से थे? तो ये थे आपके अमेरिका से, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल, आयोडीन टेस्ट का प्रयोग किसकी उपस्थिति जांचने के लिए होता है? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, कार्बोहाइड्रेट। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर बिरासी है कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद छुआछूत उन्मूलन से संबंधित है? तो ये हो जाएगा आपका article number seventeen, option C. Next question है कि प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम क्या है? तो कैल्शियम सल्फेट हाइड्रेट हो जाएगा, तो ऑप्शन सी इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला सवाल है कि निम्नलिखित गौ प्रजातियों में कौन सी प्रजाति देसी नहीं है? तो देसी नहीं है ये पूछा है, तो हॉल्स्टीन फ्रीजियन जो है यह देसी नहीं है, नाम से ही लग रहा है, तो ऑप्शन ए सही जवाब हो जाएगा। अगला सवाल है, बिहार पंचायती राज अधिनियम में ग्राम पंचायत की अवधि पाँच वर्षों की निर्धारित है। इसकी गणना पंचायत की पहली बैठक की तिथि से की जाती है, तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, राज्यसभा के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो कौन सा कथन सही है तो ये पूछा है, तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। राज्य सूची के किसी विषय पर संसद कानून बना सकती है अगर राज्यसभा दो तिहाई बहुमत से पारित करे कि राज्य सूची का संदर्भगत विषय राष्ट्रीय महत्व का हो गया है, तो ऑप्शन सी जो है ये सही हो जाएगा। अगला सवाल है कि राष्ट्रीय प्रतीकों के संबंध में नीचे दिए गए कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो सही नहीं है हमको ये ढूंढना है, तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन सी, राष्ट्रीय प्रतीक लौरिया नंदनगढ़ के सिंह सिर से लिया गया है, तो यही कथन क्या है, गलत है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 88 है कि लोकसभा या विधानसभा के निर्वाचन में एक उम्मीदवार अपनी जमानत की राशि खो देगा अगर उसे कुल वैध का, तो ये हो जाएगा आपका एक बटे छः से कम मत प्राप्त हो, यानी कि ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला सवाल है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन दिसंबर अठारह सौ पचासी में कहाँ हुआ था? तो ये हुआ था आपका बॉम्बे में, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक दल लोकसभा में विपक्षी दल होने का दावा करता है, इसके पास न्यूनतम कितने सांसद लोकसभा में होने चाहिए? तो पचपन, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। ग्राम पंचायत का कोई सदस्य हस्तलिखित आवेदन मुखिया को समर्पित कर त्यागपत्र दे सकता है। आवेदन समर्पित करने के कितने दिनों बाद त्यागपत्र प्रभावी माना जाएगा? तो सात दिनों बाद, ऑप्शन ए सही है। अगला सवाल है कि भारत में स्वतंत्रता के बाद प्रथम आम चुनाव कब संपन्न कराए गए? तो ये कराए गए, संपन्न कब कराए गए ये पूछा है, तो उन्नीस सौ बावन में। अगला सवाल है कि नरेगा योजना का खर्च केंद्र और राज्य के बीच किस अनुपात में वहन किया जाता है? तो ऑप्शन ए नब्बे अनुपात दस। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित पंचवर्षीय योजना में कौन सी योजना अनावृष्टि और दो युद्धों के कारण प्रभावित हुई? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, तीसरी पंचवर्षीय योजना। अगला सवाल है कि बिहार में किसान सभा की स्थापना किनके द्वारा की गई? तो स्वामी सहजानंद सरस्वती, तो ऑप्शन बी करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 96। 1860 में प्रकाशित नील दर्पण नील की खेती करने वाले की दुर्दशा चित्रित करता है। नील दर्पण के रचनाकार कौन थे? तो ये हो जाएगा आपका option C, Dinabandhu Mitra. Next question, नीचे दिए गए कमेटियों में किसका संबंध पंचायती राज से है? तो Balwant Rai Mehta committee, option A सही हो जाएगा। अगला सवाल, सामुदायिक विकास कार्यक्रम का सार था? तो ये हो जाएगा आपका लोक भागीदारी, ऑप्शन सी। अगला सवाल है कि द्रोणाचार्य पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया गया है? तो ये जो है क्रीड़ा प्रशिक्षण, तो ऑप्शन सी सही जवाब हो जाएगा। वैसे ये उस टाइम में आ, क्या बोलते हैं, करंट अफेयर से क्वेश्चन है, तो अभी भी तो इसका जवाब यही होगा। अगला सवाल है कि राष्ट्रीय खेल दिवस 29 अगस्त को मनाया जाता है, यह निम्नलिखित में से किन से संबंधित है? तो ध्यानचंद्र से, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला सवाल, मैग्सेसे पुरस्कार रोमन मैग्सेसे के नाम पर दिया जाता है, वह किस देश के राष्ट्रपति थे? तो ये भी उस टाइम के हिसाब से करेंट अफेयर्स का ही होगा, लेकिन अभी भी जो है इसका जवाब सी ही सही होगा, फिलीपींस। तो रमन मैग्सेसे जो है ये फिलीपींस के राष्ट्रपति थे। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी सही हो जाएगा। अगला सवाल पूछा है कि बाईसवां शीतकालीन ओलंपिक, तो उस टाइम का ये करेंट का था तो इसको छोड़ देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सहारा रेगिस्तान किस महाद्वीप में अवस्थित है? तो ऑप्शन सी अफ्रीका। तो अफ्रीका महाद्वीप में सहारा रेगिस्तान अवस्थित है। डुरंड कप किस खेल से संबंधित है? तो फुटबॉल से हो जाएगा, तो ऑप्शन बी सही है। अगला सवाल है, तो देखिए 2014 के नोबेल शांति पुरस्कार विजेता कौन है, तो ये पूछा है। तो अभी का आप लोग देख लेंगे, तो अभी छोड़ देते हैं इसको। आगे बढ़ते हैं कि बिहू किस राज्य का लोक नृत्य है? तो ये हो जाएगा आपका असम, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। पेरू की राजधानी है, तो पेरू की राजधानी लीमा, ऑप्शन सी सही है। अगला सवाल, चेरनोबिल परमाणु संयंत्र जो अब बंद है कहाँ स्थित है? तो ये हो जाएगा आपका यूक्रेन में स्थित है। तो खैर ये जो है अभी भी चर्चा में रहा है, तो क्या पता इस बार भी पूछ दे। चेरनोबिल परमाणु संयंत्र यूक्रेन में है। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 109 है कि जापान के मुद्रा क्या है? तो येन है, तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस चक्रवात ने भारत के पूर्वी तट को प्रभावित नहीं किया? तो ये भी जो है करंट का ही सवाल होगा, जिसको भी अभी छोड़ देते हैं। अगला सवाल है कि ट्रेन टू पाकिस्तान पुस्तक निम्नलिखित में से किसने लिखी? तो ये ट्रेन टू पाकिस्तान जो है ये खुशवंत सिंह का है, तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा। विंग्स ऑफ फायर पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसके लेखक जो हैं ये हो जाएगा आपका अब्दुल कलाम, एपीजे अब्दुल कलाम, तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत एक खोज पुस्तक अहमदनगर किला जेल में कारावास के दौरान लिखी गई थी, भारत एक खोज के लेखक कौन थे? तो इनके लेखक थे जवाहरलाल नेहरू, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगला सवाल है कि कौन सा देश sugar bowl of the world के रूप में जाना जाता है? तो ये क्यू क्यूबा को बोलते हैं, तो ऑप्शन ए सही है। जल का घनत्व किस तापक्रम पर सर्वाधिक होता है? तो ये जो है चार डिग्री सेल्सियस पे होता है, तो ऑप्शन डी सही है। आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर एक सौ सोलह, संयुक्त राष्ट्र संघ का गठन किस वर्ष हुआ? तो ये 1945 में हुआ था, तो ऑप्शन ए सही है। भारत के आज़ादी के समय भारत के वायसराय कौन थे?
तो लॉर्ड माउंटबेटन, ऑप्शन सी सही है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 118 है कि कौन सा आईसीएस अधिकारी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अठारह सौ पचासी में गठन में शामिल रहा? तो ए ओ ह्यूम, ऑप्शन डी सही है। म्यांमार की नई राजधानी है, तो म्यांमार की राजधानी क्या है? नेपीदाब, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं कि तम, तमस उपन्यास के लेखक कौन है? तो भीष्म साहनी, ऑप्शन ए सही है। 2013-14 में रणजी ट्रॉफी किस टीम ने जीती? तो ये भी जो है करेंट का क्वेश्चन है, तभी का देख लीजिएगा, तो अभी इसको नहीं देखते हैं, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 122 है कि भारतीय आज़ादी के समय इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन थे? तो ये हो जाएगा आपका option C Clement Attlee. Clement Attlee जो है उस टाइम इंग्लैंड के प्रधानमंत्री थे, तो ऑप्शन सी सही है। भारतीय रिजर्व बैंक के वर्तमान गवर्नर कौन है? तो ये भी उस टाइम के करंट अफेयर में होगा, तभी का देख लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 124 है कि भारत के राष्ट्रीय महिला आयोग की वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो ये भी देख लीजिएगा, राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष, तो ये भी करंट का ही सवाल है। अगला सवाल, भारत और चीन के बीच पंचशील समझौता कब हस्ताक्षरित हुआ था? तो ये हुआ था आपका उन्नीस सौ चौवन में, तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा, 125 का सी सही है। आगे बढ़ते हैं, भारत में हरित क्रांति के जनक कौन थे? तो इनके जनक जो थे एम एस स्वामीनाथन थे, तो ऑप्शन सी सही है। अगला सवाल है, आंग सान सू की जो एनएलडी की नेत्री है वह किस देश से संबंध रखती है? तो ये हो जाएगा आपका म्यांमार से, तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगला सवाल है कि महात्मा गांधी और बाबा साहेब अंबेडकर के बीच पूना संधि कब हुआ? तो ये हुआ था आपका 1932 में, तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। गिर का वन शेरों के लिए प्रसिद्ध है, यह किस राज्य में अवस्थित है? तो ये है आपका गुजरात में, तो ऑप्शन सी सही है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 130, प्रसिद्ध पेंटर राजा रवि वर्मा किस रियासत से जुड़े थे? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन बी त्रावणकोर, त्रावणकोर से जुड़े हुए थे। बिहार में बहने वाली नदियों में से किसका उद्गम अमरकंटक में है? तो सोन नदी का हो जाएगा, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। और यहाँ से जो है, अच्छा ये बीच में एक जो है ये मैथ का क्वेश्चन घुसा दिया हुआ है, है ना, ये क्या है, मैथ का क्वेश्चन है। अगला सवाल, निम्नलिखित में से किसने नालंदा विश्वविद्यालय में अध्ययन किया? तो ये हो जाएगा आपका ह्वेनसांग, ऑप्शन बी सही हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, पूर्ण स्वराज का संकल्प कांग्रेस के द्वारा कब पारित किया गया? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, 26 जनवरी 1930, लाहौर अधिवेशन। तो ये रहा। इसके अलावा दो वीडियो शायद और है, मतलब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का, तो भी आ जाएगा कल परसों में, लगातार ही आ जाएगा, कल तक आ जाएगा। तो आप लोग इस वीडियो को दोस्तों में शेयर कर सकते हैं, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, और आप लोग जो है हमसे टेलीग्राम पे भी जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जय हिंद।